कनाडाई सेबेस्टियन वुडरफ ने पेरू वर्षावन में मादा शमन की हत्या के लिए लिखे जाने से पहले अपने जीवन के क्षणों के लिए भीख मांगे। उसका शरीर हीला के घर से आधे मील की जंगल में एक अनारक्षित उथले कब्र में पाया गया था। एक कनाडाई आदमी ने पेरू के वर्षावन में लिखे जाने से पहले अपने जीवन के क्षणों के लिए भीख मांगते हुए देखा कि उसने मादा शमन को मार डाला था। चौंकाने वाला mobile phone footage Sebastian Woodroffe को दयालु ज़मीन पर गतिहीन छोड़ने से पहले छत के छत वाले घरों के बीच गर्दन से खींचा जा रहा है, जबकि दया के लिए भीख मांगना प्रतीत होता है। माना जाता था कि इकतालीस वर्षीय ओलिविया रेवलो लोमास एक बुज़ुर्ग शमन के तहत प्राकृतिक चिकित्सा का अध्ययन कर रहा था, जो एक स्वदेशी हेलुसिनोजेनिक मिश्रण अयाहुस्का पेश करने वाला एक चिकित्सा केंद्र चलाता था। शिपिबो-कोनिबो जनजाति के इक्यासी वर्षीय पौधे के चिकित्सक को गुरुवार को गोली मार दी गई थी। पेरू के अधिकारियों ने वर्णन किया कि वुडरफ उसका हत्यारा था। वुडरफ उसी दिन मारे गए थे। उसका शरीर जंगल में एक अज्ञात उथले कब्र में पाया गया था जो पूर्वोत्तर पेरू में विक्टोरिया ग्रासिया में एरिलों के घर से सिर्फ़ आधे मील की दूरी पर था। उकायाली में अभियोजकों के समूह के प्रमुख रिकार्डो पल्मा जिमेनेज ने पुष्टि की कि वीडियो में आदमी वुडरफ था और वह अपने शरीर में कई चोटों के बाद मौत के लिए उलझ गया था। श्री जिमेनेज ने कहा कि मृत्यु के संबंध में कोई गिरफ्तारी नहीं की गई है। उन्होंने रॉयटर्स से कहा, स्वदेशी महिला के साथ साथ कनाडाई आदमी दोनों की हत्याओं तक हम आराम नहीं करेंगे। सुश्री लोमास की हत्या ने पेरू में अपमानजनक कार्यकर्ताओं की अन्य अनसुलझा हत्याओं के बाद पेरू में अपमान किया है, जिन्होंने अवैध भूमि और अवैध हथेली उत्पादकों को देशी भूमि से बाहर रखने के प्रयासों से संबंधित मौत की धमकी का सामना किया था। ब्रिटिश कोलंबिया से वुडरफ हज़ारों विदेशी पर्यटकों में से एक था जो पेरुवियन अमेज़न की यात्रा करने के लिए देशी पौधों के मिश्रण से बने एक कड़वी काले रंग के शराब के साथ अयाहुआस्का के साथ प्रयोग करने के लिए यात्रा करते थे। हेलुसिनोजेनिक कॉकटेल, जिसे येज के नाम से भी जाना जाता है, का उपयोग कई बीमारियों के इलाज के रूप में ब्राज़ील, पेरू।
इक्वाडोर और कोलंबिया में स्वदेशी जनजातियों द्वारा किया जाता है, लेकिन यह पश्चिमी पर्यटकों द्वारा भी तेजी से उपभोग किया जाता है, कभी-कभी घातक परिणामों के साथ, कभी-कभी मनोवैज्ञानिक अनुभवों की तलाश में। एरवालो इस क्षेत्र में स्वदेशी लोगों के अधिकारों का एक कठोर बचाव करता था। उन्होंने गायन दावा के पारंपरिक रूप का भी अभ्यास किया कि शिपिबो का मानना है कि व्यक्तियों और एक समूह से नकारात्मक ऊर्जा को हटा दिया जाता है। 2015 में एक कनाडाई ने इंग्लैंड से एक साथी पर्यटक को मोटे तौर पर एक आध्यात्मिक समारोह में एक अयाहुस्का पी लिया, जिसके बाद वुडरफ की हत्या हुई थी, वहां से कुछ घंटों की ड्राइव की।